नमस्कार दोस्तों, ओम शांति। आज का विजय मंत्र है, अच्छे विचार और अच्छे भाव मन को हल्का कर देते हैं। अनुभव का कभी भी निर्माण नहीं हो सकता है। जिंदगी में अनुभव को तो समय देकर ही अर्जित किया जा सकता है, इसलिए दूसरों के अनुभव से सीखने का हमें प्रयास करना चाहिए। स्वयं के अनुभव से सीखने के लिए हमें ज़िंदगी कम पड़ जाती है। दोस्तों, आपने देखा होगा कि जितने जितने आपके विचार श्रेष्ठता की ओर होंगे, उतने उतने आप मन से हल्के होते जाएंगे। आपने देखा होगा कि एक पानी के पात्र में कुछ लवंग आप डाल दो, कुछ समय के बाद आप देख पाएंगे कि उस पानी के पात्र में कहीं तो लवंग पानी के तल पर है और कहीं तरंग रही है पानी के ऊपर। ऐसा क्यों है कि जब आप उसको अच्छी तरह से गौर से देखेंगे तो आपको पता पड़ जाता है कि जिस लवंग के ऊपर टोपी है वो लवंग पानी के ऊपर तैर रही है और जिस लवंग के ऊपर की टोपी निकल चुकी है वो नीचे बैठी हुई है। इसका अर्थ ये हो जाता है कि जीवन में जो चीज़ हल्की होती है वो ऊपर उठती है। आप इस उदाहरण से ये सोचिए कि भगवान की अगर आपके ऊपर छत्र छाया है तो आप ऊपर उठेंगे, लेकिन अगर आपके ऊपर भगवान की छत्र छाया नहीं है, उसका साथ नहीं है, तो आप नीचे तले में जाके बैठ जाएंगे। कई बार लोग कहते हैं कि हमें इस चीज़ का अनुभव नहीं है, हमें तो सीखना है। दोस्तों, आप दूसरों के अनुभव से जीवन में सीख सकते हो। हर चीज़ का अगर आप अनुभव करने जाएंगे तो आपके लिए ज़िंदगी कम पड़ जाएंगी। इसलिए हमेशा इस बात का हमें ध्यान रखना चाहिए कि जो प्रयास आपके सामने दूसरा व्यक्ति कर रहा है, अनुभव से वो भरपूर है, उसके प्रयास को देखो। और जब आप प्रैक्टिकल में कर्म में उतरोगे तो उसके अनुभव से सीखो कि उसने जो जीवन में विजय प्राप्त किया है, कर्म में श्रेष्ठता को पाया है, उस गुणों को जो आप उन्होंने धारण किया है, उस गुणों को सिर्फ आप ले लो तो आप निश्चित एक सफल ज़िंदगी का अनुभव करेंगे और आपने फील्ड में आप विजय को प्राप्त करेंगे। Thank you, all the best. सबको ओम शांति।